आप ऐसे कैसे business कर सकते हैं जिसका आपको पता ही ना हो कि उसकी Growth, कोई भी एम्प्लॉयर किसी एम्प्लॉय की गाइडलाइंस के अंतर्गत काम नहीं करना चाहता। तो ये बड़ी प्रॉब्लम रहती है बिजनेस ओनर के साथ कि वो तो कहीं ना कहीं कंपनी बंद होने की कगार पर आ जाएगी। दोस्तों नमस्कार, क्या आपको अपना business करते हुए दो साल, पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल हो गए हैं और अभी भी वैसे ही business कर रहे हैं जैसे पहले साल में कर रहे थे? मतलब आपके business का ना तो प्रारूप बदला है, ना उसका आकार बदला है, केवल वैसे ही business चलता जा रहा है जैसे पहले चल रहा था, और आज भी आप वैसे ही business कर रहे हैं जैसे पहले साल में कर रहे थे। तो यहां पर सबसे पहले जरूरी समझना है कि अब आपको अपने business की Planning करनी पड़ेगी। अब आपको डायरेक्टर के रूप में काम करना पड़ेगा, एक निर्देशक के रूप में काम करना पड़ेगा, जहां पर आपका उद्देश्य होगा business को नेक्स्ट लेवल ले जाना। और नेक्स्ट लेवल ले जाने के लिए जो Planning होती है ना, उसका सबसे पहला स्टेप क्या है, ये सीखना बहुत जरूरी है। आपने business के if and but सारे समझ लिए, प्रो एंड कॉन्स आपने समझ लिए, क्लाइंट को समझ लिया, मार्केट को समझ लिया, प्रोडक्ट को समझ लिया, बेहतर प्रोडक्ट डेवलप कर लिया, पेमेंट शेड्यूल आपको समझ में आ गया। तो अब समझना क्या है? अब समझना है एक्सपेंशन के बारे में। अब एक्सपेंशन करने के लिए चाहिए राइट Planning. तो सबसे पहले अपने आप को निर्देशक के रूप में अपॉइंट करें कि अब मैं एक निर्देशक हूं, मेरा काम है डायरेक्शन देना। मैं कोई काम खुद नहीं करूंगा, लोगों की सहूलियत के हिसाब से उनको उनके योग्यता के हिसाब से काम दूंगा और उनको केवल डायरेक्शन दूंगा। अगर आपने ऐसा कर लिया तो समझ लीजिए आपने अपने business को नेक्स्ट लेवल ले जाने की Planning कर ली है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। और आप लोग जानते हैं कि मैं केवल business कोचिंग नहीं करता, मैं रियल लाइफ में एक इंडस्ट्रियलिस्ट एंड बिजनेस ओनर हूं। हम लोग स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम है। पहले कुछ वर्षों में मैंने अपने business में भी पहले business को सब कुछ अच्छे से देखा, सीखा, समझा और पूरी मार्केट का रिसर्च किया, प्रोडक्ट को डेवलप किया। और अब मैं करता हूं सिर्फ Planning. और Planning कैसे करनी है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको सेट करने हैं आपकी Growth के पूरे गोल। आपको ये पता होना चाहिए कि आप क्या चाहते हैं। मैं आपसे एक प्रश्न करता हूं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि क्या आप ऐसी बस में बैठने के लिए तैयार हैं जिसके ऊपर बस की प्लेट ही नहीं लगी हुई कि ये बस का नंबर क्या है और ये कहां जाने वाली है? नहीं ना। कुछ घंटे की यात्रा भी आप ऐसी बस में नहीं कर सकते जिसका ये पता ही नहीं कि बस जानी कहाँ है। तो पूरा जीवन आप ऐसे कैसे business कर सकते हैं जिसका आपको पता ही ना हो कि उसकी Growth होनी कितनी है और उसका क्या प्लान है। मतलब आपकी बस के ऊपर प्लेट ही नहीं लगी और आप सवार हो जाएंगे। ठीक उस तरह से अपने business का Growth का एक गोल बनाएं, आपको क्या टारगेट अचीव करना है, और वो टारगेट कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए आपका दस लाख रुपए का टर्नओवर है, आप इसको पचास ले जाना चाहते हैं। आपका एक करोड़ का टर्नओवर है, आप इसको बीस करोड़ ले जाना चाहते हैं। आप अपने business में एक करोड़ के टर्नओवर पे आप उसको पचास करोड़ ले जाना चाहते हैं। सबसे पहले ये एस्टेब्लिश करें कि आपका business जो है उसका क्या गोल है, आपका, आप क्या चाहते हैं और उसको अचीव करने के लिए आप क्या करने के लिए तैयार हैं। तो सबसे पहला अपना गोल निर्धारित करें कि मुझे अपने business में इस लेवल पर जाना है। उस लेवल के business पर पहुंचने के लिए आपको किस तरह के लोग चाहिए उसके बारे में अध्ययन करें और उस तरह की टीम को अपॉइंट करना शुरू करें। जब टीम अपॉइंट हो जाए तो इन्वॉल्व मैनेजमेंट एंड स्टाफ। आप अपने कंपनी के विजन को ना अकेले कहीं भी नहीं ले जा सकते। आप ले जा सकते हैं तो केवल और केवल टीम के माध्यम से। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो स्टाफ आपने रिक्रूट किया है, जो टीम आपने रिक्रूट की है, उसको अपने विजन के बारे में, विजन बोर्ड के बारे में खुलकर बताएँ और बताएँ कि ये कोई मेरा विजन नहीं है, ये कंपनी का विजन और हम सब कंपनी के पार्ट हैं। हम सब मिलकर इस कंपनी को इस लेवल पर ले जाएँगे तो हम अचीवमेंट हासिल करेंगे। उनको इन्वॉल्व करें, उनके रिव्यूज लें, उनकी राय समझें, उनसे पूछें कि क्या बेहतर किया जा सकता है। तो वो जब आपको गाइड करेंगे तो आपको नेक्स्ट स्टेप पता लगेगा। कोई भी एम्प्लॉयर किसी एम्प्लॉय की गाइडलाइंस के अंतर्गत काम नहीं करना चाहता। ये स्मॉल स्केल बिजनेसेस की बात है, लेकिन लार्ज स्केल बिजनेस ओनर हमेशा अपने एम्प्लॉयज से, अपने स्टाफ से, अपने मैनेजमेंट से चीजों को सुनते हैं, सीखते हैं, समझते हैं और उसके आधार पर निर्णय लेते हैं कि भविष्य में क्या होगा। आपको क्या लगता है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री इतने सारे आइडियाज उनके माइंड में आ जाते हैं, इतनी चीजों की वो प्लानिंग कर लेते हैं, ये सारी चीजें वो खुद डिसाइड कर लेते हैं? नहीं, उनके सक्सेस का फार्मूला क्या है कि वो हर व्यक्ति से जो उस विषय का विशेषज्ञ है उनसे डिस्कस करते हैं, उनकी उनकी प्रतिक्रिया जानते हैं, उनके विचार जानते हैं, उनकी राय जानते हैं, उनके इफ एंड बट जानते हैं और उसके बाद उसका डिसीजन लेते हैं। ठीक यही बात सक्सेसफुल बिजनेस ओनर पर लागू होती है। सफल बिजनेस ओनर जो होता है ना, वो अपनी टीम से रिव्यूज लेता है और उसके आधार पर निर्णय लेता है कि करना क्या है। उसके बाद meet frequently with management and staff. अभी प्रॉब्लम क्या है, बिजनेस ओनर बिजनेस में इतना इन्वॉल्व रहता है कि वो अपनी टीम से नहीं मिल पाता, अपने मैनेजमेंट के लोगों से नहीं मिल पाता। सेल में, परचेज में, प्रोडक्शन में, डिलीवरी में, आफ्टर सेल सर्विस में, क्वेश्चन क्वेरीज में, लीड जनरेशन में वो इतना बिजी रहता है कि उसको पता ही नहीं चलता कि भाई उसका मैनेजमेंट काम क्या कर रहा है या उसके स्टाफ क्या डायरेक्शन उनको देना चाहते हैं। तो अपने स्टाफ से, अपने मैनेजमेंट के लोगों से फ्रीक्वेंटली मिलें, उनके विचारों को जानें, समझें, उनके रिव्यूज लें और उस रिव्यूज के आधार पर निर्णय करें कि क्या चीज़ बिजनेस के लिए बेहतर है और क्या चीज़ गलत। उसके बाद जब आप सारे रिव्यूज को देख लें तो उसके अकॉर्डिंग एक कंक्लूजन निकालें। जैसे आपके मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव ने आपको दिया कि भाई सर मार्केट में इससे बेहतर प्रोडक्ट कम प्राइस पर उपलब्ध है, तो आप किस तरह से नया प्रोडक्ट डेवलप कर सकते हैं और कैसे उसकी प्राइसिंग को डाउन ला सकते हैं, इस पर विचार करें। जब तक आप अपने रिव्यूज पर विचार नहीं करेंगे और उसका सॉल्यूशन लेके नहीं आएंगे तो आपकी ग्रोथ होना आसान नहीं है। उसके बाद मॉनिटर करंट परफॉर्मेंस, आपको यह भी देखना है कि आपकी पूरी टीम और आपका पूरा स्टाफ वर्तमान में कितना आउटपुट आपको दे रहा है, उसी के आधार पर निर्णय लिया जाएगा कि कौन व्यक्ति कितना आगे जाएगा और उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए क्या-क्या काम हमें करना होगा। तो आपको उनकी परफॉर्मेंस को मेजर करना है, देखना है कि पहले महीने उन्होंने क्या काम किया, दूसरे महीने काम क्या किया, तीसरे महीने काम क्या किया, उसके आधार पर कितनी परफॉर्मेंस में ग्रोथ आ रही है और ग्रोथ नहीं आ रही तो उसके पीछे कारण क्या है। हो सकता है उनके पास ट्रेनिंग ना हो, उनके पास टूल्स ना हो, उनके पास इक्विपमेंट ना हो, उनके पास गैजेट्स ना हो, तो उनको सारे टूल, इक्विपमेंट, गैजेट से लोडेड रखें ताकि वो बेहतर तरीके से परफॉर्म करें। वो कहा कहते हैं ना कि एक, एक सिपाही युद्ध पर लड़ने जा रहा था, तलवार लेके भागा जा रहा था, तो उसका जो टीम लीडर था उसको रोक रहा था, कह रहा रोको मत सर, मेरे पास टाइम नहीं है। वो रोक किस लिए रहा था कि रुक रुक, इस तलवार से युद्ध नहीं लड़ना, मैं तेरे को ए के फोर्टी सेवन देता हूँ। तो ये बड़ी प्रॉब्लम रहती है बिजनेस ओनर के साथ कि वो ये नहीं देखते कि टीम की परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए क्या बेहतर चीज चाहिए, उनको उपलब्ध कराएं। कॉस्ट कंट्रोल करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज की कॉम्पिटेटिव इंडस्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि कंज्यूमर को राइट कॉस्ट पर मटेरियल मिल जाए। पर राइट कॉस्ट का मतलब क्या है कि आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन प्लस आपका प्रॉफिट पूरा हो जाए, तभी तो आप माल बेच पाएंगे। तो माल बेचने के लिए मार्केट में जो प्राइस चाहिए उसके नीचे होती है कॉस्ट। तो कॉस्ट अगर आपकी एफिशिएंट होगी, कॉस्ट कैलकुलेशन आप ठीक तरीके से करेंगे, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को घटाएंगे, तभी आप मार्केट में कॉम्पीट कर पाएंगे प्राइस लेवल पर। फाइन। और अगर प्रॉफिट कमाए बिना फाइट ही करते रहेंगे तो कहीं ना कहीं कंपनी बंद होने की कगार पर आ जाएगी। तो कॉस्ट कंट्रोल करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। और डेवलप गुड सिस्टम, आप बिजनेस के सिस्टम को डेवलप करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो ऑनलाइन लीड जनरेशन का हो, चाहे वो राइट डिजिटल मार्केटिंग का हो, चाहे वो ट्रेडिशनल मार्केटिंग का हो, चाहे वो ऑफलाइन ब्रांडिंग का हो, ऑनलाइन ब्रांडिंग का हो, आपको डेवलप करना होगा कंपनी में एक ऐसा सिस्टम, चाहे वो प्रोडक्शन को लेकर हो कि भाई प्रोडक्शन का सिस्टम ये है कि पहले रॉ मटेरियल आएगा, फिर उसकी कटिंग होगी, फिर उसकी पैकेजिंग होगी, फिर आगे वो जाएगा। तो आपको पूरा सिस्टम डेवलप करना है। पूरे बिजनेस की प्लानिंग में, सिस्टम डेवलपमेंट में और एग्जीक्यूशन करने में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आए तो आप मुझे वो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, या पर्सनल कंसल्टिंग के लिए मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, मैं न केवल बिजनेस के एक्सपेंशन पर केवल ट्रेनिंग देता हूं, प्रैक्टिकली अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट भी करता हूं। तभी तो हमारी छोटी सी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी के सफर तक पहुंच पाई है और आने वाले समय में ये कंपनी आईपीओ में भी लिस्ट होती नजर आएगी। इसीलिए अगर आप अपने बिजनेस को डेवलप करना चाहते हैं और कंसल्टिंग चाहते हैं तो मेरी टीम को अभी कांटेक्ट करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।